नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की एक्विम आई ज्रॉप का उप्योग किन कंदीशन्स में किया जाता है, एक्विम आई ज्रॉप को आखों में कैसे डालना चाहिए और एक्विम आई ज्रॉप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की एक्विम आई ज्रॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Equim eye drop का उपयोग आखों में सूखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए Equim eye drop का उपयोग किया जाता है, इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर Equim eye drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं, क्योंक एक्विम आई ड्रॉप में आर्टिफीसियल आसू होते हैं, जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं, और आखों में इन्फेक्शन को होने से रोकते हैं. आखों की लेसिक सरजरी या कैटराक्ट सरजरी होने के बाद भी डॉक्टर आखों में सूखापन और इन्फेक्शन को रोकने के लिए एक्विम आई ड्रॉप को डालने की सला दे सकते हैं. आखों में सूखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किर्किरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो एक्विम आई जॉप की वजह से अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए हैं, लेकिन एक्विम आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है, यदि किसी व् को डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्तर एक्विम आई जॉप को बंद करने की सलाह दे सकता है, अब हम डिसकस करेंगे कि एक्विम आई जॉप को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है, ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर भी हो सकती है, इसलिए आपको एक्विम आई जॉप को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम डिसकस क करेंगे की एक्विम आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, एक्विम आई जॉप को आखों में डालने के बाद एक्विम आई जॉप के धकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए, और एक्विम आई जॉप की बोतल की चोच को कभी भ की उस बोतल को एक महीने के अंदर उप्योग कर लेना चाहिए और एक महीने से ज्यादा पुरानी खुली हुई एकविम आई जॉप को आखों में नहीं डालना चाहिए एकविम आई जॉप प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पह चाहती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी एकविम आई जॉप का उप्योग करना सुरक्षित है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को एकविम आई जॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एक्विम आई जॉप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं